kalki film रिलीज हो गई है और चाहे दुनिया कुछ भी कहे, लेकिन amitabh bachchan एक तरफ और पूरा बॉलीवुड एक तरफ। और बात करें एक्ट्रेस Shraddha Kapoor की, तो उन्होंने amitabh के लिए जो पोस्ट लिखी है उस पर काफी चर्चा हो रही है। Shraddha Kapoor ने कहा कि लोग south films, north films, west films, east films करते हैं, ये सारी फिल्में एक तरफ और amitabh bachchan एक तरफ। amitabh bachchan अपने आप में एक सिनेमा है और उनके जैसा कोई नहीं। उसके साथ ही Shraddha Kapoor ने amitabh bachchan के अश्वत्थामा के अवतार में फोटो डाली जो kalki से है। आपको बता दें कि kalki film में पूरी महफिल amitabh bachchan ने लूट ली है। 81 की एज में भी जिस तरह से amitabh bachchan ने इस रोल को निभाया है वो काफी इंप्रेसिव है। Prabhas और deepika फीके पड़ गए हैं amitabh bachchan के सामने। जहां तक बात है Shraddha Kapoor की, तो Shraddha Kapoor की इस पोस्ट को लोग बहुत प्यार दे रहे हैं, लेकिन कई लोग ये भी कह रहे हैं कि Shraddha Kapoor ने prabhas से बदला निकाला है। एक्चुअली prabhas के साथ Shraddha Kapoor साहो film कर चुकी है। ये film डिजास्टर साबित हुई थी। और तो और जिस वक्त prabhas के साथ Shraddha ने साहो की थी तब दोनों के रिलेशनशिप की खबरें भी आई थी और कहा गया कि बाद में ब्रेकअप हो गया। तो क्या इस ब्रेकअप की वजह से ही Shraddha ने prabhas को अपनी इस पोस्ट में पूरी तरह से इग्नोर किया? As a co actor Shraddha Kapoor चाहती तो prabhas के लिए भी एक पोस्ट डालती, उनके लिए भी तारीफ कर सकती थी, जो कि इंडस्ट्री में चलता है कि आप जानते हो तो एटलीस्ट तारीफ कर दो तो कुछ और लोग देखने चले जाएंगे film. लेकिन Shraddha ने ऐसा नहीं किया। Shraddha ने prabhas को पूरी तरह कट करते हुए ओनली amitabh bachchan की तारीफ की है, जो कि सच भी है। लेकिन लोगों को उम्मीद थी कि Shraddha एटलीस्ट prabhas के लिए कुछ तो लिख देती। साउथ के जो prabhas के फैंस हैं वो Shraddha की इस पोस्ट से काफी नाराज हो रहे हैं। आप बताइए कि क्या आपने kalki film देखी, और अगर देखी तो क्या आपको भी लगता है कि amitabh bachchan सभी को ओवरशाइन कर गए हैं? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर शेयर करें।